हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Pragati in Life में, जो कि lucent objective से जो प्रैक्टिस से चलाया जा रहा है, जो कि आज का टॉपिक है अनुवंशिकी, जो कि अनुवंशिकी से कुछ क्वेश्चन लिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे कि पहला क्वेश्चन है कि आनुवंशिकता के जनक कहे जाते हैं, बताना है कि आनुवंशिकता के जनक किसे कहे जाते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मेंडल। ये जो है आनुवंशिकता के जनक किसे कहते हैं? ग्रेगरी मेंडल को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आनुवंशिकी इकाइयां, बताना है कि आनुवंशिकी की इकाइयां क्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ये जो है जीन। आनुवंशिकी की इकाई क्या है? तो जीन है। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि आनुवंशिकी यूनिट अर्थात जीन होते हैं, बताना है कि आनुवंशिकी यूनिट अर्थात जीन क्या होते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गुणसूत्रों में। ये जो आनुवंशिकी यूनिट की जीन होते हैं गुणसूत्रों में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है कि जीन है, बताना है कि जीन क्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, डीएनए का एक भाग। देखिए जीन क्या है तो डीएनए का एक भाग है, ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है। दोस्तों ये mock test चलाया जा रहा है तो आप लोग देखना ना भूलें, कितना आप लोगों का सही हुआ तो कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए। सर्वप्रथम प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण करने वाला वैज्ञानिक, बताना है कि देखिए सर्वप्रथम प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण करने वाला वैज्ञानिक कौन है। तो इसका correct answer option number D, Khorana. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत प्रतिपादित किया था। देखिए बताना है कि एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था। तो इसका सही आंसर है option number C, Vidal M Tatum ने। देखिए जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? विडल एम टेटम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि जीन को व्यक्त किया जा सकता है, बताना है कि जीन को व्यक्त किया जा सकता है किसके भाग में। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी तरह से। देखिए जीन को किससे व्यक्त किया जाता है? डीएनए का एक भाग से भी किया जाता है, आनुवंशिकी की इकाई भी और उत्परिवर्तन की इकाई की, तो उपरोक्त सभी तरह से, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है कि जीन का वर्तमान नाम देने वाले वैज्ञानिक कौन है। देखिए बताना है कि जीन का वर्तमान नाम देने वाले वैज्ञानिक कौन है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जोहानसन। ये जो है जीन का वर्तमान नाम देने वाला वैज्ञानिक जोहानसन है, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि कोशिका में पाया जाने वाला अनुवंशिकी पदार्थ, बताना है कि कोशिका में जो पाया जाने वाला अनुवंशिकी पदार्थ क्या है।
तो इसका सही answer option number A, DNA. देखिए कोशिका में पाया जाने वाला आनुवंशिकी पदार्थ कौन सा है? तो डीएनए। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है कि प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, खुराना ने। ये जो है हरगोविंद खुराना ने प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था, हरगोविंद खुराना। तो ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? बताना है कि डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, जो कि ये lucent objective से प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है बिहार एसआई मेंस के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखिए डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? तो वाटसन और क्रिक ने। वाटसन और क्रिक ने डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल दिया था। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि आनुवंशिक विशेषताएं मुख्य रूप से माता पिता से बच्चों में पहुंचती है, जो मुख्यतः किसके माध्यम से होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जीन। ये जो जीन के माध्यम से आनुवंशिकी विशेषताएं माता पिता से बच्चों में पहुंचती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि किस कारण एक माता पिता की कभी सभी संतान एक समान नहीं होती है? बताना है कि किस कारण से एक माता पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों, आनुवंशिकी विभिन्नता और वातावरण की विभिन्नता, ये उपयुक्त दोनों ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या कितनी है। देखिए बताना है कि मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 23। देखिए मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? तो तेईस होती है, तेईस जोड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि पुरुष में पुरुषत्व के लिए कौन सा गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है। देखिए बताना है कि पुरुष में पुरुषत्व के लिए कौन सा गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, X Y. X Y Y जो है पुरुष में पुरुषत्व के लिए गुणसूत्री संयोजन होती है, एक्स वाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सिक्सटीन है कि एक सामान्य मानव शरीर कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है। बताना है कि एक सामान्य मानव में शरीर में कोशिकाओं गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, छियालीस। ये जो है छियालीस, सामान्य मानव शरीर में कोशिका के गुणसूत्रों की संख्या छियालीस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि मनुष्य में नर का गुणसूत्र सम्मिश्रण होता है। देखिए बताना है कि मनुष्य में नर का गुणसूत्र सम्मिश्रण होता है, कैसा होता है उसका?
तो इसका करेक्ट आंसर है option number B X Y. देखिए मनुष्य के नर में ये जो फीमेल में गुणसूत्र का सम्मिश्रण तो एक्स वाई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 है कि नवजात शिशु के लिंग का निर्धारण किससे वंशागत हुए गुणसूत्र द्वारा किया जा सकता है। बताना है कि नवजात शिशु के लिंग का निर्धारण किसके वंशानुगत हुए गुणसूत्र द्वारा किया जा सकता है। तो इसका correct answer option number B पिता द्वारा। ये जो है नवजात शिशु के लिंग का निर्धारण पिता द्वारा उसका गुणसूत्र किया जा सकता है, पिता के द्वारा शिशु का लिंग का निर्धारण किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन तो क्वेश्चन नंबर 19 है कि सामान्य मानव गुणसूत्र में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है। बताना है कि सामान्य मानव शुक्राणु में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है। तो इसका correct answer option number C 22 जोड़ी। देखिए एक सामान्य मानव शुक्राणुओं में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है, तो 22 जोड़ी होती है। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन तो क्वेश्चन नंबर 20 है कि मनुष्य में कौन से क्रोमोसोम से मिलाने से बालक का जन्म होता है। देखिए बताना है कि मनुष्य में कौन से क्रोमोसोम के मिलने से बालक का जन्म होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी पुरुष का वाई और स्त्री का एक्स वाई के ये मिलने से ये जो है लड़का का जन्म होता है। ऑप्शन नंबर सी सही है। देखते हैं 21 है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक लिंग सहलग्न रोग है। बताना है कि कौन सा एक लिंग सहलग्न रोग है। तो इसका correct answer option number C वर्णधनता। ये जो वर्णधनता एक लिंग सहगल रोग है। ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।